आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ rice ball की रेसिपी, जो बहुत ही हेल्दी होता है। इसके लिए दो कप पानी गर्म करते हैं। इसमें थोड़ा ऑयल और नमक डाल लेंगे। इसे अच्छे से मिलाते हैं। अब इसमें एक कप चावल का आटा डालते हैं। इसे भी अच्छे से मिला लेंगे। ये देखिए, ये पानी को पूरा एब्जॉर्ब कर लेता है। थोड़ा ठंडा होने देंगे और इसे मसल मसल कर एक सॉफ्ट आटा लगा लेते हैं। आटे की एक पूड़ी बनाते हैं। इसमें आलू की स्टफिंग डालेंगे। चारों तरफ से इसे अच्छे से सील कर लेते हैं और बॉल का एक शेप देते हैं। दो घंटे भिगोए हुए चावल से इसे कोट करेंगे। कोट करने के लिए थोड़े लंबे चावल का आप यूज़ करें। सभी बॉल्स को इसी तरह तैयार कर लेंगे। अब इसे स्टीम करते हैं। पंद्रह मिनट स्टीम करने के बाद ये देखिए rice ball कितने खिले खिले बनकर तैयार हैं।